जय हिंद साथियों, एसएससी जीडी की तरफ से एक नोटिफिकेशन जारी हुआ है और इस नोटिफिकेशन में आप देख पाएंगे कि एसएससी जीडी दो हज़ार जो तेईस में अब आपका मेडिकल होने वाला है, वो मेडिकल को लेकर के आ, कुछ अपडेट है जो मैं आपके साथ बता रहा हूँ। और साथ ही में आप डॉक्यूमेंट लेकर के क्या क्या जाएंगे, जो ज़रूरी कागज़ हैं वो आपको लेकर के जाने ही है। तो इसमें कोई भी कागज़ जो है वो आपके पास में ऐसा ना हो कि छूट जाए, और साथ ही में कितना फ़ोटो क्या कुछ रहने वाला है वो चीज़ें मैं आपको बताऊँगा। तो यहाँ पर विशेषकर चीज़ों को याद रखिए, SSC GD medical admit card download, final cut off कितना जाएगा। तो विशेषकर चलिए अब मैं थोड़ी सी चीज़ों को लेकर के जो जरूरी है पहले वो मैं डिस्कस करता हूँ। देखिएगा, सीआरपीएफ की ऑफिशियल वेबसाइट पर यह जानकारी आई है, यहाँ पर लिखा हुआ है विस्तृत चिकित्सक परीक्षण हेतु प्रवेश पत्र एडमिट कार्ड है, admit card for detailed medical examination मतलब डीएमई और आरएमई होता है। डीएमई में कुछ बच्चों को पॉइंट मिलता है तो उसे आरएमई मेडिकल बोलते हैं, ठीक है, वो आरएमई दो से तीन दिन में हो जाता है। अब यहाँ पर चीज़ें कुछ ज़रूरी हैं वो मैं आपको बताता हूँ। जो चीज़ें ज़रूरी लिखी हैं वो क्या क्या हैं वो आप देख लीजिएगा। ओके, मैं थोड़ा सा इसको बढ़ा देता हूँ, ये ओके। देखिए यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, status download admit card for detailed medical examination DME of constable GD in central arm police forces CAPFS SSF rifleman GD in Assam rifle and sepoy in narcotics control bureau examination 2021 to be held from सत्रह, देखिएगा सत्रह जुलाई से लेकर के 10 अगस्त तक ये आपका मेडिकल रहने वाला है। तो आप जो है अपने ADMIT CARD डाउनलोड करके उसके बाद में जो भी कागज़ मैं आपको बताऊंगा वो कागज़ ले जा करके आपको जाना है जहां पर भी आपको सेंटर बताया जाएगा कि इस सेंटर पर आपका मेडिकल टेस्ट होने वाला है। तो मेडिकल टेस्ट को लेकर के ज़्यादा परेशानी और ज़्यादा चिंतित ना रहें, क्योंकि अब आप वो बहुत कुछ नहीं कर सकते जो आप करना चाहते हैं। तो क्योंकि मेडिकल में क्योंकि समय लगता है, किसी भी मान लो कोई चोट लग रही है उसे सुधरने में समय तो लगेगा ना, तो ऐसे में इन चीज़ों को ध्यान रखिएगा। अब आपको एक चीज़ ध्यान रखिएगा, पहले रजिस्ट्रेशन नंबर लिखना है, उसके बाद में डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर लिख देनी है, इसके बाद में आपको ये पूरा ऐड करने के बाद में लिखना है, इसके बाद में सर्च कर देना और आपका जो ADMIT CARD है वो डाउनलोड हो जाएगा। यहाँ पर मैं एक चीज़ बता दूँ, यहाँ पर भी ये इसी तरह का एक नोटिस जो है वो जारी हुआ था, लेकिन उसमें ये नहीं बताया गया था कि ये तो बताया गया था कि सत्रह तारीख से आपके ADMIT CARD जारी हो जाए, मतलब मेडिकल स्टार्ट हो रहा है, लेकिन ये कब तक चलेगा। तो अब जो ये जानकारी ऑफिशियल वेबसाइट पर आई है वो देखो ये अपडेट है, मतलब दस अगस्त तक ये जो है मेडिकल पूरे पूरे हो जाएंगे। समझ में आ गया ना। तो इसलिए इसके अब कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लेकर के आपको जाने हैं वो मैं आपको बताता हूँ। State online and please video को लाइक कर दीजिएगा, प्रॉब्लम है तो आप कमेंट कर दीजिएगा। अब देखो डॉक्यूमेंट को कौन-कौन से लेके जाने हैं वो आप ध्यान दीजिए। आपके डॉक्यूमेंट की बात चल रही है तो मैं डॉक्यूमेंट को लेकर के एक पूरा डिटेल वीडियो है। देखिए जब आपका मेडिकल होगा उस टाइम पर सबसे पहले आपको क्या करना है कि सत्रह जुलाई, तो सत्रह जुलाई से पहले आप अब देखिए अपने आप का ध्यान रखिएगा, आप ऐसे कोई भी एक्टिविटी ना करें जिससे आपके शरीर को चोट लगे और आगे प्रॉब्लम हो, तो इस चीज़ का विशेष ध्यान रखिएगा। आने जाने में विशेषकर जो है बिल्कुल ध्यान रखिएगा। ऐसी काफ़ी विद्यार्थी ऐसे हैं जिन्होंने गलती किया, मतलब दौड़ भाग किया या फिर उनके पैर में मोच आ गई या फ्रैक्चर हो गया, तो ये बड़ी प्रॉब्लम होता है। तो इस टाइम पर बड़ा ही आपको ध्यान रखना है अपने शरीर का, फिजिकल का, ताकि एक लास्ट स्टेज है, बस ये मेडिकल निकल जाए, उसके बाद में आप आराम से, फिर आपको कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। तो इस मेडिकल से पहले अपना आप ध्यान रखें, विशेष ध्यान रखें और ज़रूरत पड़ने पर ही बाहर जाएं, नहीं तो दूसरे से काम करवा लें, अपने दोस्त को घर पर बुला लें, लेकिन आप कोशिश ना करें कि बाहर जाने में शादी शादी वादी अटेंड करने में, इसका विशेष ध्यान रखिएगा। आप देखिएगा आपके डॉक्यूमेंट की बात चल रही है तो मैं डॉक्यूमेंट को लेकर के एक पूरा डिटेल वीडियो है। देखिए जब आपका मेडिकल होगा उस टाइम पर सबसे पहले आपको क्या करना है कि आपको टेंथ की मार्कशीट लेके जाना है, ठीक है। टेंथ की मार्कशीट मतलब पहले क्या होता था कि मार्कशीट और सनद दोनों अलग-अलग आती थी, लेकिन अब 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 क्या होता है कि अब जो लेटेस्ट आ रहा है उसमें एक पेज पर, फर्स्ट पेज पर जो है वो मार्कशीट होती है और इसके जस्ट पीछे वाले बैकग्राउंड वाले पेज पर सनद होती है, तो दोनों ही जो है वो एक ही कंबाइंड होता है। तो अगर आपके अलग-अलग हैं तो आप अलग-अलग दोनों लेके जाइएगा, अगर एक ही मार्कशीट पर दोनों हैं तो एक ही मार्कशीट चलेगा। तो ओरिजिनल आपको सर्टिफिकेट ये मार्कशीट लेके जाना है। इसके बाद में देखिएगा ट्वेल्थ या ग्रेजुएशन मार्कशीट। देखिए जब आपने फॉर्म भरा होगा उस टाइम पर अगर आपने बारहवीं और ग्रेजुएशन भरा है तो ऐसे में वहाँ पर आपको ये दिखाना पड़ेगा हाँ आप ग्रेजुएट हैं या फिर आपने बारहवीं कर रखा है, तो ऐसे टाइम पर आप अपने सारे ओरिजिनल डॉक्यूमेंट लेकर के जाएँ, बेहतर रहेगा। रखे रहेंगे वापस आ जाएंगे, लेकिन अगर कोई डॉक्यूमेंट जो है कम पड़ गया, घर पर छूट गया, तो ऐसे में फिर दिक्कत होगा, डबल डेट मिलेगा और आपको परेशानी का सामना करना पड़ेगा, उस टाइम पर बहुत ज़्यादा प्रेशर होगा। तो मतलब ऐसे कोई भी कोताही ना बरतें कि मतलब अब देखिए आपने पढ़ाई लिखाई की है, आपकी जो मार्कशीट है वो इसीलिए ताकि आपकी नौकरी लग जाए, और जब नौकरी का समय आया, जब आपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट को घर पर छोड़ दिया तो वो किसी काम के नहीं है। तो ऐसे में अपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट अपने साथ में लेकर के जाएँ, ठीक है। तो मैंने आपको दोनों चीज़ बता रखी है, टेंथ ट्वेल्थ और ग्रेजुएशन अगर आपने कर रखी है, फॉर्म फिल करने के टाइम पर अगर है, फॉर्म में देखिएगा जो भी डिटेल आपने भरी है वो सब वहाँ पर चाहिए विद ओरिजिनल में, तभी वो मान्य होगा कि आपने फॉर्म भरते समय सारी डिटेल आपने सही दी है। देखिए डोमिसाइल सर्टिफिकेट मतलब होता है निवास प्रमाण पत्र। अच्छा ये क्या होता है, देखिए ये स्टेट जारी करता है, स्टेट मतलब जिस राज्य से हैं वही राज्य जारी करता है ये आपका डोमिसाइल। मतलब डोमिसाइल में स्वाभाविक है जब आप यूपी के, हरियाणा के या मध्य प्रदेश के हैं तो वही राज्य स्टेट जो गवर्नमेंट होती है वो जारी करती है, और ये एक हिंदी फॉर्मेट में होता है, जैसे कि आपने यूपी में देख रखा होगा हिंदी फॉर्मेट में होता है। तो डोमिसाइल सर्टिफिकेट भी आपको ओरिजिनल लेकर के जाना है। इसके बाद में देखिएगा कास्ट सर्टिफिकेट यहाँ पर लिखा गया है। कास्ट सर्टिफिकेट ये थोड़ा सा दिक्कत करता है। देखिएगा क्या होता है कि जैसे एस एस सी और एस टी ये दोनों कैटेगरी ऐसी हैं जिनका जो कास्ट सर्टिफिकेट होता है वो सेंट्रल लेवल का हो, होता है, मतलब दिक्कत उनको नहीं होता है, चाहे वो जो स्टेट का हो या फिर सेंट्रल का हो, तो ऐसे में उनको दिक्कत नहीं होता। लेकिन उनको ये कागज़ बनना बनवाने में ज़्यादा दिक्कत नहीं होती है, क्योंकि एस सी और एस टी दोनों ही केंद्र और राज्य दोनों में ही जो है वो एस सी और एस टी में ही आते हैं, तो ऐसे में उनको दिक्कत नहीं है। लेकिन फिर भी आप देखिएगा आप केंद्र की भर्ती देख रहे हैं तो ऐसे में केंद्र के डॉक्यूमेंट आपके पास में होना ज़रूरी है। अब एक चीज़ आप ये कहेंगे सर जब हमने फॉर्म भरा था उस टाइम पर जो है ये डॉक्यूमेंट जो है वो हमने फिल कर दिए थे। या फिर अब आप ये भी कह सकते हैं साहब ये कि ओरिजिनल डॉक्यूमेंट हमारे खो गए, क्या हम अब नए डॉक्यूमेंट बनवा करके जा सकते हैं क्या? देखिए मैं आपको बताऊं, आपके पास में फ़ोटोकॉपी ज़रूर होगी, उस फ़ोटोकॉपी को अपने पास में सुरक्षित रखें। साथ ही में अगर ऐसी कोई स्थिति आपके सामने आती है कि आपके डॉक्यूमेंट खो गए और अब आपको जाना है D V D M E के लिए, तो ऐसे में आप एक एफिडेविट बनवाइएगा। एफिडेविट में सारी चीज़ को मेंशन करिएगा कि आपके ये खो गए, आपने नए ये बनवाए, तो संभावना है नाइन नब्बे परसेंट संभावना है कि आपको एक्सेप्ट कर लिया जाएगा, येस और नो, तो या फिर समय दे दिया जाएगा। तो इस चीज़ का विशेष ध्यान रखें कि अगर डॉक्यूमेंट खो भी गए तो एफिडेविट का सहारा आप ज़रूर लें। एफिडेविट अपने आप में एक ओरिजिनल डॉक्यूमेंट से कम नहीं होता है, उसमें जो बात लिखी गई है उसे वो मानना पड़ता है, ठीक है। एफिडेविट का एक नियम होता है, अगर आपने उसमें गलत कोई तथ्य सामने रखा है या फिर कोई भी गलत जानकारी दी है तो आपको नौकरी तो कर वो मिलने से रही, लेकिन साथ ही में जेल और हो जाती है। तो एफिडेविट का बहुत बड़ा वैल्यू होता है, ठीक है। तो ये सेंटर लेवल के आपको डॉक्यूमेंट लेकर के जाने हैं। इसके बाद में देखिएगा एनसीसी सर्टिफिकेट if any, मतलब अगर आपने एनसीसी सर्टिफिकेट, अगर आप चाहते हैं एनसीसी का आपको फ़ायदा मिले तो आपने फॉर्म भरने के टाइम पर भी आपने लिखा होगा कि हाँ जी हमने एनसीसी सर्टिफिकेट ले रखा है, तो वो वाला सर्टिफिकेट भी आपको लेकर के जाना है। यदि आप बेनिफिट लेना चाहते हैं एनसीसी के माध्यम से तो आपने एनसीसी सर्टिफिकेट भी अपना आप लेके जाइएगा, ठीक है। इसका कुछ ना कुछ तो बेनिफिट आपको मिलेगा। इसके बाद में देखिए एक्स सर्विस मैन के लिए डिस्चार्ज सर्टिफिकेट होना बहुत ज़रूरी है। जब आप सर्विस कर रहे थे तो और सर्विस होने के बाद में जब आप रिटायर हो गए थे तो रिटायर होने के बाद में डिस्चार्ज सर्टिफिकेट मिलता है, सेवानिवृत्ति लेटर मिलता है, तो ऐसे में वो सर्टिफिकेट आपका ओरिजिनल विद फोटोकॉपी अटेस्टेड वो आपको लेकर के जाना है, ठीक है। तभी आप माने जाएंगे कि आप, आप एक्स सर्विसमैन हैं। और आप सबको पता होगा कि एक्स सर्विसमैन का कट ऑफ जो होता है बहुत कम जाता है, तो ऐसे में एक्स सर्विसमैन का आपको जो है वो डिस्चार्ज सर्टिफिकेट जो है वो वहाँ पर दिखाना होगा। इसमें मुझे नहीं लगता कोई भी आपको दिक्कत होगा। और एक्स सर्विसमैन ऑलरेडी जो है वो बहुत ज़्यादा डिसिप्लिन्ड होते हैं, तो वो अपने सारे डॉक्यूमेंट को ध्यान रखते हैं। इसके बाद में देखिए सेल्फ अटेस्टेड कॉपीज़, मतलब जो भी मैंने डॉक्यूमेंट, जो भी आप डॉक्यूमेंट लेके जा रहे हैं ओरिजिनल फोटो स्टेट उनका ज़रूर रखिएगा। मतलब ओरिजिनल के साथ में फ़ोटो स्टेट उसकी एक या दो कॉपी करवा लीजिएगा और एक कॉपी हर कागज़, हर ओरिजिनल कागज़ की एक कॉपी को आप सेल्फ अटेस्टेड मार दीजिए, मतलब अपना साइन मार दीजिएगा, ये ज़रूरी होता है। जब आप देखेंगे, या फिर आप ऐसा कर सकते हैं कि डॉक्यूमेंट के साथ में फ़ोटो कॉपी ले जाइएगा और वहीं पर आप हाथों हाथ जो है वो अटेस्टेड कर सकते हैं पूछ करके, बाकी अटेस्टेड करना ही पड़ता है। तो ये सारी चीज़ें जब आप देखिएगा, जब जब ये प्रोसेस हो जाएगा ना, उसके बाद में बहुत ज़्यादा डॉक्यूमेंटेशन का काम होता है कि आपको कहीं जो है आपको फिंगरप्रिंट देना पड़ रहा है, कहीं पर आपको थंब थंब इंप्रेशन लगाना पड़ रहा है, कहीं बायोमेट्रिक हो रहा है, कहीं पर आप फ़ोटो वेरीफाइड हो रहे हैं, मतलब बहुत काम होता है। ये लास्ट स्टेज होता है और इसमें ये मान लिया जाता है कि ये स्टेज क्लियर होने के बाद में आपका चयन एकदम हो गया है, तो इसलिए इसको बिल्कुल आप जो है वो हल्के में ना लें। इसके बाद में देखिए ADMIT CARD, आपको पता होगा सत्रह जुलाई से स्टार्ट हो रहा है, तो ऐसे में आपका जो ADMIT CARD है वो सात से लेकर दस तारीख में जारी हो जाएगा। और आप ये मान के चलें कि ADMIT CARD ओरिजिनल के साथ में आप फोटोकॉपी एक साथ रख लीजिएगा और जो भी ADMIT CARD आए उसे आप जीमेल आईडी पर सेव ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि आगे काम आ सकता है, मतलब ज़रूरत पड़ जाती है इसकी, ठीक है। तो इस चीज़ का विशेष आप ध्यान रखें, आपका जो ADMIT CARD है उसे आप सेव अलग से करके रखें, पीडीएफ फॉर्मेट में जीमेल आईडी पर ज़रूर सेव रखें, ठीक है, इन फ्यूचर ये काम आता है। इसके बाद में देखिएगा आईडी आईडी प्रूफ चाहिए ओरिजिनल जिस पर आपका फ़ोटो लगा हो, तो कोई भी आईडी कार्ड चलेगा, मतलब जैसे आधार कार्ड है जिसमें फ़ोटो होना चाहिए, पैन कार्ड है, ड्राइविंग लाइसेंस है, आपका निर्वाचन कार्ड है, तो ऐसे में ये सारे डॉक्यूमेंट आपको लेकर के जाने हैं ओरिजिनल फॉर्मेट में जिसमें आपका फ़ोटो लगा होना चाहिए, तभी तो पता चलेगा। इसका आपको एक फ़ोटो स्टेट भी जो है निकलवा लेना है। इसके साथ में देखिए फ़ोटोग्राफ भी आपको लेकर जाए, चार फोटोग्राफ आपको लेकर के जाने हैं, विशेष ध्यान रखें। अब देखिएगा आपको पता है पचास रुपये में पूरा जोड़ा बन जाता है, चालीस पचास फोटो बन जाते हैं, तो वो पूरा का पूरा सीट आप निकलवा लीजिएगा, वो आगे काम आएगा। जब आप देखिए, जब आप ज्वाइनिंग के टाइम पर जाएंगे ना, तो कम से कम मैं कह रहा हूँ आप कम से कम नहीं तो दस से पंद्रह फोटो आपके यूज़ में आ जाएंगे, तो इन सब फोटो का आगे चल के काम आता है। एक सवाल होता है फॉर्म वाला ना हो तो सर, मतलब जो आपने फॉर्म भरते समय फ़ोटो लगाया अगर वो ना हो तो कोई दिक्कत नहीं है। देखिएगा फ़ोटो जो होता है वो अप टू डेट होना चाहिए, अगर फॉर्म वाला नहीं है तो आप लेटेस्ट भी खिंचवा सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं, ठीक है, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। अगर फॉर्म वाला नहीं है देयर इज़ नो इशू, आप प्रेजेंट का वर्तमान का फ़ोटो खिंचवा करके जा सकते हैं, ठीक है। तो बस ये सारी चीज़ें हैं जो मैंने आपको इन्फॉर्म किया। मेरी तरफ से बेस्ट ऑफ लक, सारे डॉक्यूमेंट मैंने आपको इन्फॉर्म कर दिया है। If you have any query any doubt you can comment, मैं उसको पढ़ूंगा और उसके बाद मैं आपका जवाब दूंगा। और जवाब देना भी ज़रूरी है क्योंकि आप सब विद्यार्थियों का ये अंतिम पड़ाव है और इसमें आपका जाना, आपके शरीर का स्वस्थ रहना, सही रहना, इस चीज़ का विशेष आप ध्यान रखिएगा। देखिएगा ये सब चीज़ में नंबर जब आएगा जब आपका फिजिकल एकदम ठीक होगा, मेडिकली आप फिट होंगे, बोलो हाँ या ना। तो ऐसे में आपको ये अब आपकी जिम्मेदारी बन जाती है कि आप अपने शरीर का ध्यान रखें जब तक कि मेडिकल नहीं हो जाता। बहुत सारे ज़्यादा क्वेश्चंस होंगे, क्वेरीज होंगी कि साहब मेडिकल से पहले मेरे हाथ में फ्रैक्चर हो गया था, हड्डी जो है टूट गई थी। देखिएगा मैं आपको बता दूं, यूपी पुलिस के फॉर्मेट के माध्यम से मैं आपको बता सकता हूं। देखिएगा जब आप मेडिकल में जाते हैं और उस टाइम, अब मान लो आपने दस साल पहले या पाँच साल पहले आपका हड्डी में फ्रैक्चर हुआ था, हड उसमें रॉड डल गई है, तो होता है ना कि आप दो साल बाद में आप देख पाएंगे तो रॉड वो दिखेगी नहीं। तो ऐसे में बहुत गुंजाइश होती है कि आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, क्योंकि वो जो हड्डी होती है अपनी जगह बना चुकी होती है और फिर कोई प्रॉब्लम नहीं होता है। तो इन सब चीज़ों का आप विशेष ध्यान रखिएगा। अगर आपको फिर भी सलाह लेना है तो वरिष्ठ अधिक वरिष्ठ डॉक्टरों के पास में जा कर के आप प्री मेडिकल चेकअप करवा सकते हैं और उनसे आप सलाह ले सकते हैं। लेकिन कोई भी चेंजेस अब आप अपनी बॉडी के अंदर मत करवाना, क्योंकि इतना समय नहीं है। जैसे होता ना, जैसे किसी को जो है पाइल्स हो जाते हैं, ठीक है, पाइल्स बवासीर वगैरह हो जाता है, तो वो उसका सोचे कि साहब हम मेडिकल वो जो ऑपरेशन करवा लें, सुधर ही नहीं पाओगे, ठीक है, फिर और दिक्कत में दिक्कत हो जाएगा। लग रहा आपको कि साहब इसमें दिक्कत हो सकता है, हो सकता है उन्हें पाइल्स नज़र आ जाए, लेकिन ऐसा नहीं, ज़रूरी नहीं कि उनको समझ में आए। तो ये सारी चीज़ें हैं, कुछ चीज़ें समय के भरोसे छोड़ देनी चाहिए। कमेंट करिएगा, मैं जवाब दूंगा। वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा नेक्स्ट वीडियो के लिए। Thank you, bye bye.